हेलो फ्रेंड्स, ये है Maxima Pro Turbo, ये इंडियन स्मार्ट वॉच है। विद कॉलिंग फीचर के साथ इस वॉच को लॉन्च किया गया है। HD display 1.69, voice assistant, Bluetooth calling, heart rate, multi sports activities, social media notification, oxygen monitor, pedometer, sleeping monitor and 100 plus watch faces आपको इस वॉच में देखने को मिलते हैं। प्राइस रेंज जो है बिल्कुल जेन्युइन प्राइस रेंज में इस वॉच को लॉन्च किया गया है और ये सबसे पहली इंडियन स्मार्ट वॉच है जो आपको बहुत ही जेन्युइन प्राइस रेंज में कॉलिंग फीचर के साथ मिल रही है। तो अभी हम इस वॉच की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो बॉक्स को ओपन करते हैं आपको सबसे पहले वॉच को देखने को मिलता है। वॉच की खूबसूरत लुक आपके सामने है। ये रही वॉच। इसके अलावा बॉक्स में आपको चार्जिंग केबल देखने को मिलती है। जित-, आ, जितनी भी वॉचेज हैं तकरीबन सभी मैग्नेटिक वॉच, मैग्नेटिक केबल के साथ ही लॉन्च होती है, लेकिन इसमें जो मैग्नेट पॉइंट है वो थोड़ा डिफरेंट है बाकी वॉचेस से। इसके अलावा यूज़र मैनुअल मिलेगा आपको, वारंटी कार्ड मिलेगा। इस मैनुअल में आपको प्रोडक्ट्स की पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी, कनेक्टिविटी से लेके उसकी बैटरी बैकअप तक सब जानकारी आपको इस मैनुअल में देखने को मिलती है। तो मैनुअल को तो हम बाद में रीड करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ वॉच की इंटरनल लुक। तो इसका पर्दा हटा देते हैं। ये लीजिए वॉच। अब मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। ये Bluetooth Calling के साथ इसका जो क्राउन है ये भी वर्किंग करता है। तो ये देखिए इसकी खूबसूरत लुक, वॉलपेपर बहुत ही, ए, आकर्षित करने वाले वॉलपेपर आपको इसमें देखने को मिलेंगे। डाउन स्लाइड करते हैं सबसे पहले हम। डाउन स्लाइड पे सबसे पहले आपको Bluetooth का कॉलिंग साइन मिलेगा। आपको जितनी भी वॉचेज होती हैं उन सभी में Bluetooth Calling साइन ही देखने को मिलता है सबसे पहले। और यहाँ से आप इस साइन को ऑन करेंगे तो आपकी जो Bluetooth Calling फीचर है इनेबल हो जाएगा। इसके बाद आता है वाइब्रेशन फीचर। वाइब्रेशन अगर ऑन रखना चाहते हैं, नहीं रखना चाहते, यहाँ से आप कर सकते हैं। ब्राइटनेस का है कम ज़्यादा यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। फ्लैश है, फ्लैश के बाद आपको देखने को मिलता है बैटरी का साइन। पावर सेविंग मोड है, ये पावर सेविंग मोड ऑन हो जाएगा तो वाइब्रेशन और जो इसकी ब्राइटनेस है वो डाउन हो जाएगी। इसके बाद आता है weather feature. Weather feature pairing के बाद ही आपको देखने को मिलता है सेटिंग। सेटिंग में सबसे पहले मेन्यू व्यू आता है, ग्रिड व्यू चाहिए या लिस्ट व्यू चाहिए, हम सिंपल अभी लिस्ट व्यू कर लेते हैं। ब्राइटनेस, ब्राइटनेस यहाँ पे मैंने आपको बताया था कम ज़्यादा कर सकते हैं आप।
अगर आप राइट की तरफ स्लाइड करते हैं तो आप बैक जा सकते हैं। फ़ोन ये वाईफाई साइन का है, फ़ोन फीचर ऑन है या नहीं, वाइब्रेशन ऑन है या नहीं, ये वाई ये इसी में आपको देखने को मिल रहा है। पावर सेविंग मोड ये भी आपको बाहर देखने को मिल रहा था। Reset, power off and then last one है about and app Q R code. App Q R code को आप स्कैन करेंगे तो आपको जो एप्लीकेशन है उस लिंक पे जाने को मिलेगा। इसकी जो एप्लीकेशन है वो है Maxima SmartFit. बैक जाते हैं अभी हम, और अगर हम लेफ्ट स्लाइड करते हैं सबसे पहले आपको देखने को मिलता है मैसेज। इसके बाद आता है एक्टिविटीज़। एक्टिविटीज़ में आप क्लिक करेंगे तो आपको एक्टिविटीज़ की इंफॉर्मेशन, कितने कदम चले, कितनी कैलोरी बर्न हुई है, कितना किलोमीटर आप चले हैं, कितनी मिनट एक्सरसाइज की है, वो सब जानकारी आपको देखने को मिलती है। स्लीपिंग ट्रैकर है इसके बाद। इसके बाद आता है heart rate measurement, then exercise. Exercise में जो आप एक्सरसाइज मोड चूज़ करना चाहें वो सिलेक्ट कर सकते हैं। फ़ोन है, यहाँ पे आपको पेयरिंग होगा तो कॉल फीचर्स इनेबल हो जाएगा। ऑक्सीजन मॉनिटर है, देन वॉइस असिस्टेंट है, वेदर फीचर है, शटर है जो कि कैमरा कंट्रोलिंग के लिए है, म्यूजिक फीचर है। म्यूजिक के बाद आता है ब्रीथ का, इनहेल एक्सहेल का, स्टॉप वॉच है, देन अलार्म है, काउंटडाउन है, फ्लैश लाइट है और सेटिंग्स है। ये राइट स्लाइड करने पे आपको देखने को मिल रहा है। लेफ्ट स्लाइड करने पे सबसे पहले activities, sleeping monitor, heart rate measurement. तो जो अगर मैंने वियर नहीं किया होगा तो इसमें लिखा आ जाएगा please wear good and try again. अगर मैं वियर करूंगा तो यहाँ पे आप देखिए तभी रन हो जाता है जब सेंसर के ऊपर मेरा हाथ लगता है। अब आता है ऑक्सीजन मॉनिटर। ऑक्सीजन मॉनिटर के बाद वॉइस असिस्टेंट, ये Bluetooth कनेक्टिविटीज़ के बाद होगा। एक्सरसाइज, वेदर, शटर, म्यूज़िक, ये सब फीचर आपको लेफ्ट स्लाइड पे देखने को मिलते हैं। अप करेंगे तो नोटिफिकेशन आएगा। अब हम इसकी कनेक्टिविटी कर लेते हैं मोबाइल के साथ। इसके लिए मैंने जैसे पहले ही बताया कि जो एप्लीकेशन है वो है Maxima SmartFit. Maxima SmartFit install होगा। इसकी जो मैग्नेटिक पावर है ये आप देख सकते हैं, यहाँ से बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मैग्नेटिक पावर है इसकी। बाकी वॉचेज़ में जो इसकी ग्रिपिंग है इतनी अच्छी नहीं होती, इसमें आपको देखने को मिल रही है। या फायरबोल्ट्स के कई आर्टिकल्स हैं उनमें आपको ग्रिपिंग अच्छी देखने को मिलती है। तो ये एप्लीकेशन मैंने अभी इंस्टॉलेशन डन कर दिया है। यहाँ से मैं इसे ओपन कर लेता हूँ एप्लीकेशन को। एप्लीकेशन ओपन होते ही आपको Bluetooth के लिए आएगा, अलो कर देना। यहाँ पे आपने अपनी इंफॉर्मेशन फिलअप करनी है, प्रोफाइल इंफॉर्मेशन, जेंडर, कितनी अपनी हाइट है, वेट है, बर्थ ऑफ ईयर। मैं जस्ट ऐसे ही एज ए ट्रायल के तौर पे इसको डन कर देता हूँ। इसके बाद आएगा ऐड डिवाइस। आप ये एप्लीकेशन की जो लुक देख रहे हैं, ये आपको फायरबोल्ट की जो एप्लीकेशन है डाफिट सिमिलर लुक है, एक पॉइंट में भी इसमें डिफरेंस नहीं है।
ये देखिए आपको वहाँ पे जो डिटेक्ट हो रही है तो फायरबोल्ट की एप्लीकेशन जो वॉचेज़ हैं वो भी डिटेक्ट हो रही हैं। हम यहाँ पे Maxima के टर्बो एप्लीकेशन वॉच को कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट के साथ आपको दिखा रहा है कि आप कॉलिंग के लिए इसे पेयर करना चाहते हैं, यस कर दीजिए। Your watch has been bound, allow. तो ये मैं देख लेता हूँ अभी कनेक्ट हुई है या नहीं। मेरा करंट टाइम है four twenty six, four twenty six done हो गया। अब हम जाते हैं watch faces में। watch faces में डायल को चेंज करके देखते हैं। ये देखिए watch faces में डायल चेंज हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वॉच कनेक्टेड हो गई है। अब मैं यहाँ से डायल को एडिट करके भी देख लेता हूँ। ये देखिए सेलेक्ट पिक्चर, सेलेक्ट पिक्चर में आप कोई भी, जैसे मैंने एक टेम्परेरी अभी फ़ोटोज़ क्लिक की हैं, इनको डन कर लेते हैं। यहाँ से मैंने डन कर दिया। अब ये देखिए यहाँ पे आपको लोकेशन आ रहा है, टाइम पोजीशन अबव बिलो, यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। बिल्कुल एज इट इज़ सिमिलर है डाफिट जैसा, लेकिन फिर भी आपको मैं एक बार सारा क्लियर कर देता हूँ। जो भी आपने सेलेक्ट करना है सेलेक्ट किया, सेव करेंगे, स्क्रीन अपडेटिंग शुरू हो गया। ये स्क्रीन अपडेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होते ही वॉच फेस आपको वॉच पे देखने को मिल रहा है, जो मैंने अभी अप्लाई किया था। अब आते हैं हम इसकी ऑडियो क्वालिटी पे। ऑडियो क्वालिटी के लिए हमें यहाँ से ये Bluetooth फीचर को ऑन करना होता है। Bluetooth फीचर ऑन होने के बाद ही आप कोई भी म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं। ये आपको वॉइस आ रही है तो ये वॉइस इसी में से आ रही है। इसके अलावा आप देखिए वेदर भी जैसे ही कनेक्ट हुआ, वेदर फीचर अपने आप अपडेट हो गया। नोटिफिकेशन आप यहाँ से कोई भी नोटिफिकेशन जो आप इनेबल करना चाहें इस नोटिफिकेशन फीचर से इनेबल कर सकते हैं। अलार्म यहाँ से आप तीन अलार्म को सेट कर सकते हैं, कोई भी तीन अलार्म आप चाहें, कितने बजे का भी चाहें वो सेट कर सकते हैं। फेवरेट कॉन्टैक्ट्स में आप आठ कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया था डाफिट के जैसा ही है। आप जो अपने आठ कोई भी कॉन्टैक्ट्स हैं, फेवरेट्स हैं, उनको ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। सिलेक्ट फ़ोटो, इस फीचर का बेनिफिट ये है कि अगर आपने ग्रुप फ़ोटो लेनी है तो इसके माध्यम से आप ग्रुप फ़ोटो भी ले सकते हैं। ये देखिए, तो ये इसकी फ़ोटो सेव होगी। ये देखिए दो फ़ोटो भी मैंने क्लिक की हैं। तो हम अभी इसकी टच क्वालिटी को एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, टच क्वालिटी प्रॉपर है या नहीं है। तो ये देखिए इसकी टच क्वालिटी आपके सामने है। काउंटडाउन फीचर्स है, काउंटडाउन फीचर को आप यहाँ से रन करेंगे, जितने सेकंड का आप काउंटडाउन फीचर रन करना चाहते हैं वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टू आवर्स तक का काउंटडाउन फीचर देखने को मिल रहा है। स्टॉप वॉच है, यहाँ से आप रन कीजिए, यहीं से स्टॉप कीजिए और यहाँ से आप रीसेट कीजिए। अलार्म आप यहाँ से भी सेट कर सकते हैं जो भी चाहिए, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपकी वॉच कनेक्टेड होनी चाहिए। ब्रीथ इनहेल एक्सहेल यहाँ से कीजिए, जितने सेकंड आप रन करना चाहते हो वो यहाँ से कर सकते हैं। म्यूज़िक, शटर, वेदर, ये सभी फीचर। अब हम बात करते हैं ऑल वॉइस इन्हेंसमेंट की।
तो आपको अभी देखने को मिला था कि एआई जो वॉइस फीचर है वो वहाँ पे क्रॉस का साइन आ रहा था। उसका कारण था कि यहाँ पे जो वाईफाई का डिवाइस था वो डिस्कनेक्ट था, यानी ऑफ हो रखा था ये Bluetooth फीचर। और इस फीचर को ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी शो हो रही है। अब मैं यहाँ से इसको रन करके देख लेता हूँ। ओपन यूट्यूब, ओपन यूट्यूब। तो ये देखिए मैंने ओपन यूट्यूब बोला है और यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन होगी। तो ये है AI voice feature. आपको मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर देना। Thank you very much.